दोस्तों, अब सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Olmat H Tablet के बारे में। Olmat H tablet Micro Lab Limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें hydrochlorothiazide 12.5 M G and olmesartan medoxomil 20 M G content है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग एक सौ साठ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं Olmat H Tablet के यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Olmat H Tablet के यूजेस के बारे में। Olmat H Tablet का इस्तेमाल treatment of hypertension, high blood pressure के इलाज में किया जाता है। हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर का इलाज। ओलमेट एच एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसमें दो अलग अलग मेडिसिन है, ओलमिसार्टन एंड हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड, जो कि जनरली इनमें से एक मेडिसिन आपके ब्लड ब्लड प्रेशर को इफेक्टिवली कम नहीं कर सकता। इसमें से ओलमिसार्टन जो कि आपके ब्लड वेजल को रिलैक्स करता है, जिससे आपका ब्लड फ्लो इजीली हो जाता है। इस तरह ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है। वही हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड जिसे डायूरेटिक वाटर पिल कहा जाता है, जो कि आपकी यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है। इस तरह ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है। ये दोनों दवाएं साथ मिलकर इफेक्टिवली आपके ब्लड प्रेशर को कम करती है। ब्लड प्रेशर को कम करना हार्ट अटैक, स्ट्रोक या किडनी में प्रॉब्लम होने की समस्या को, जोखिम को भी कम करता है। आप जानते हो Olmat H Tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। Olmat H के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे डायरिया, दस्त जैसे लक्षण शामिल है। आप जानते हो Olmat H Tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Olmat H Tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। आप जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। डॉक्टर ने आपको Olmat H tablet treatment of high blood pressure के इलाज में किया जाता है। इसे खाने के साथ या भूखे पेट भी लिया जा सकता है। Olmat H Tablet के कारण आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है, इसलिए बहुत सारा पानी पिए और तरल पदार्थ का सेवन करें। इससे आपको नींद और चक्कर आने की समस्या बढ़ सकती है, इसलिए आपको मशीन चलाते समय या गाड़ी चलाते समय सावधान रहना चाहिए जब तक आप ये न जान ली कि ये दवा आप पर कैसा असर करती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Nebi H Tablet के बारे में। Nebi H tablet Aristo pharmaceutical limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें nebivolol five M G and hydrochlorothiazide बारह पॉइंट पाँच एम जी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग एक सौ पंद्रह रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Nebi H Tablet के यूजेस के बारे में। Nebi H Tablet का इस्तेमाल treatment of hypertension, high blood pressure के इलाज में किया जाता है। हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर का इलाज। Nebi H Tablet जो कि कुछ केमिकल को इफेक्टिवली ब्लॉक करता है, जिसकी वजह से आपके हार्ट एंड ब्लड वेजल को रिलैक्स करता है, जिससे आपका हार्ट रेट कम हो जाता है। हार्ट रेट कम हो जाने से हार्ट पर का भार कम हो जाता है। और इसमें एडिशनल एक कंटेंट है जो कि वाटर पिल कहा जाता है, जो कि आपके यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है। दोनों साथ में मिलकर आपके ब्लड प्रेशर को कम करते हैं, जिससे आपको हार्ट अटैक, स्ट्रोक या किडनी में समस्या होने के प्रॉब्लम को कम करने में मदद मिलती है। इससे आप अच्छा महसूस करेंगे। इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा लेने के लिए इसे बताए गए अनुसार नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। आप जानते हैं Nebi H Tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाती है। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। नेबी एच के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे उल्टी आना, डायरिया, घूमने जैसी संवेदना, सिर दर्द जैसे लक्षण शामिल है। आप जानते हैं Nebi H Tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निकले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Nebi H Tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। आप जानते हैं Nebi H Tablet किस प्रकार काम करता है। Nebi H Tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसमें दो अलग अलग ब्लड प्रेशर कम करने वाली दवाएं है। इसमें नेबिवोलोल एंड हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड शामिल है। इसमें नेबिवोलोल जो कि बीटा ब्लॉकर होता है, जो कि आपके हार्ट रेट को कम करता है और हार्ट को इफेक्टिवली ब्लड को पंप करने में मदद करता है। वही हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड एक डायूरेटिक होता है जो कि आपके यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। इस तरह ये दोनों मिलकर आपके हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर का इलाज करते हैं। आप जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। ये एक कॉम्बिनेशन दवा है जो कि आपको ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए दिया गया है। इसे खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे एक फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। इसे अचानक बंद ना करें क्योंकि आपका ब्लड प्रेशर अचानक बढ़ सकता है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Cresar H Tablet के बारे में। Cresar H tablet Cipla limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें telmisartan 40 M G and hydrochlorothiazide बारह पॉइंट पाँच एम जी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग दो सौ छियासठ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Cresar H Tablet के यूजेस के बारे में। Cresar H Tablet का इस्तेमाल treatment of hypertension, high blood pressure के इलाज में किया जाता है। Cresar H Tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसमें दो अलग अलग मेडिसिन है, टेलमिसार्टन एंड हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड से मिलकर बना है।
जनरली इन दोनों में से एक दवा जो आपके हाई ब्लड प्रेशर को इफेक्टिवली कम नहीं कर सकती। इसमें से टेलमिसार्टन जो कि आपके ब्लड वेजल को रिलैक्स करता है, जिससे आपका ब्लड फ्लो इजीली हो जाता है। इस तरह ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है। वही हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड जो कि डायूरेटिक होता है, जिसे वाटर पिल भी कहा जाता है, जो कि आपकी यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। ब्लड प्रेशर कम हो जाने से आपको हार्ट अटैक, स्ट्रोक या किडनी में समस्या होने का जोखिम कम हो जाता है। अब जानते Cresar H Tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Cresar H के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे चक्कर आना, उल्टी, डायरिया, दस्त जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते Cresar H Tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुत निकले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Cresar H Tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे आप आपकी दवाई लेना नहीं भूलेंगे। अब जानते इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। इसे भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। Cresar H Tablet से आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है, बहुत सारा पानी पिए और डिहाइड्रेटेड रहने की कोशिश करें। इससे नींद और चक्कर आने की समस्या बढ़ सकती है। इसे लेते समय गाड़ी चलाने या मानसिक एकाग्रता वाला कोई भी काम न करे, क्योंकि इससे नींद आ सकती है या चक्कर आने की समस्या बढ़ सकती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Nortytrptomer P S R fifty tablet के बारे में। Nortytrptomer P S R fifty tablet Wockhardt pharma द्वारा बनाया जाता है। इसमें प्रेगाबालिन फिफ्टी एम जी और Nortytrptomer ten M G content है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग एक सौ पचहत्तर रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Nortytrptomer P S R fifty tablet के यूजेस के बारे में। नॉर्टी पी Nortytrptomer P S R fifty tablet का इस्तेमाल न्यूरोपैथिक दर्द के इलाज में किया जाता है। Treatment of neuropathic pain. Neuro Nortytrptomer P S R fifty tablet एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो कि आपको लंबे समय तक चलने वाले दर्द में राहत देता है। ये डैमेज नसों के कारण होने वाले डायबिटीज, स्पाइनल कॉर्ड की चोट के कारण होने वाले दर्द में आपको राहत देता है। ये आपके मूड में बदलाव, स्लीप प्रॉब्लम, टायर्डनेस जैसी लक्षणों में राहत देता है। ये <clears throat> pen के सिग्नल को रोककर काम करता है जो कि डैमेज नसों से गुजरती है। Tryptomer P R S R fifty tablet जो कि आपकी फिजिकल एंड सोशल फंक्शन में आपको राहत देता है। आप जानते Nortytrptomer P S R tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें।
Nortytrptomer P टैबलेट के साइड इफेक्ट जैसे उल्टी, मिचली आना, चक्कर आना जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते हैं Nortytrptomer P टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे साबुन निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। इसे भोजन के साथ लेना सबसे बेहतर होता है। आप जानते हैं Nortytrptomer P टैबलेट किस प्रकार काम करता है। Nortytrptomer P S R fifty tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है। इसमें दो अलग अलग मेडिसिन है, प्रेगाबालिन एंड Nortytrptomer. इसमें से प्रेगाबालिन जो कि अल्फा टू डेल्टा होता है, जो कि आपके पेन में मॉडरेट कैल्शियम चैनल की एक्टिविटी को ब्लॉक करके काम करता है। वही Nortytrptomer एक एंटी डिप्रेसेंट होता है, जो कि आपके कुछ केमिकल मैसेंजर को रोककर काम करता है, सेरोटोनिन को स्तर को बढ़ाकर काम करता है, जिसमें आपके ब्रेन में मूवमेंट बढ़ जाता है। जिस इस तरह ये आपके न्यूरोपैथिक पेन का इलाज करते हैं। आप जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। Nortytrptomer P S R fifty tablet जो कि आपको लंबे समय तक चलने वाली दर्द दर्द डैमेज नसों के कारण होने वाले दर्द के इलाज में राहत देता है। इसे डॉक्टर द्वारा बताई गई अवधि और अवधि के अनुसार ही ले। जब तक डॉक्टर ने लेने के लिए कहा गया है तब तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अचानक लेना बंद कर देने से साइड इफेक्ट का खतरा बढ़ सकता है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Repace H Tablet के बारे में। Repace H tablet Sun Pharma industry limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें losartan fifty M G and hydrochlorothiazide बारह पॉइंट पाँच एम जी कंटेंट है और इसके मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग एक सौ सत्तर रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानती है इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानती है Repace H Tablet के यूजेस के बारे में। Repace H Tablet का इस्तेमाल treatment of hypertension, high blood pressure के इलाज में किया जाता है। Treatment of hypertension, high blood pressure का इलाज Repace H Tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसमें दो अलग अलग मेडिसिन है, लोसार्टन एंड हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड। इसमें से जनरली एक दवा आपके ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से इफेक्टिवली कम नहीं कर सकते। इसमें से लोसार्टन जो कि आपके ब्लड वेजर को रिलैक्स करता है, जिससे आपका ब्लड फ्लो इजीली हो जाता है। इस तरह ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है। वही हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड जो कि आप डायूरेटिक वाटर पिल कहा जाता है, जो कि आपके यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। इस तरह ये दोनों साथ में मिलकर आपके ब्लड प्रेशर को कम करते हैं। ब्लड प्रेशर को कम करने से आपको हार्ट अटैक, स्ट्रोक या किडनी में समस्या होने के प्रॉब्लम में कमी आ जाती है। अब जानते Repace H Tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Repace H के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे उल्टी आना, डायरिया, दस्त, चक्कर आना जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते Repace H Tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इसे सब निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Repace H Tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए।
अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। आपको डॉक्टर ने Repace H Tablet लेने की सलाह हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में किया जा दिया है। इसे खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं। इसके कारण आपको नींद और चक्कर आ सकती है, इसलिए गाड़ी चलाते समय सावधान रहे। रिपेस एच के कारण आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है, इसलिए बहुत सारा पानी पिए और डिहाइड्रेशन रहने की कोशिश करें। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।